का खाल्चा वाहि गुर्जी की फट है हाजरा हजूर जाहरा जहूर सरब कला परपूर बानी दे बोहेत अमरत दे दाते सहेव श्री गुर्गन सहेव जी दी पावन पवित्र हजूरी दे विच अमरत में लेतों जोड़ बैठी गुरू प्यारी गुरू सवारी सासंग जी ओ बड़पागी हो तेहटडे वाजार सौदा करन बन जा रहा सच बखर जिनी लद्या से सचडे पासार तिन्ना लोकां दे विच स्वांसा दी पूजी स्वांसा दा तानल देके मेरे मालक ने जीवानों भेजिया है पर तो अड़े वर गे जिड़े आके सच बखर जिनी लद्या से सचडे पासार ओ सचे बपारीन ओ जनम सफला कारलंदे न ते पगत कभीर जी केंदे केंदे उन्हादी एक सीन में खिचिया जिड़ा मैं तनो दसल लग गया अब तो जाए चड़े सिंगासन मिले है सारंग पानी राम कवीरा एक पहे हैं कोई न सके पच्छानी केंदे ओ दे राम दे रूप बन जान देना जिड़े अमरत बेले तो आके गुर्वानी दा नाम रस अमरत रस पीन दे हन तन हन पाईशा पाई नदलाल जी भी केंदे केंदे एक दे अड़े मैंनू भी एक खुस नसीब दे अड़ा प्राप्त होया एक दिन सद्गुर के दरवार मैं प्रेम सुराही पीती एक दिन सद्गुर के दर्वार मैं प्रेम सुराही पीती पाग असाड़े लिखी पकीरी सो मस्तक दर लीती सगला जनम गुनाही पर या हरकी बगत न कीती आगे समझ चलो नदलाला जो बीती सो बीती कहन दे गुरुगोबन से दे दर्वार दे विच प्रेम दी सुराही विचो सारे नू प्याले बंडे जन्दे सी मैं गया मैंनू भी ओ खुस नसीब ओ प्याला प्राप्त होया पीन दे नाली पागती दर रंग चड़ गया पागती दर रंग चड़ गया ते मैंनू समझाई सारा दिन सारी जिन्दगी मेरी यह मही लंग गयी हरकी बगन ना की थी ते गुर्दे उपासा केंदे आगे समझ चलोना दलाला जो पी ती सो बीती जेड़ी जिन्दगी बीत गयी ओ बीत गयी अगे तो समझ रख हर दिन रहन की इतन गाई है बोड न चोनी पाई है सास संगे जी ओ आप न रहन कला दा आर जग में पर वरे हो जगत गुरु गुर्णानिक देव जी महराई दा गुर्पर वारे है मैं समझ दा तक युन चाली एक साला तो हूँ गुरु धी करपा सद्का आप जदे दर्सन करम दा समा प्राप्त हो रहे है असी कराँ कराँच उगराई करें जा रहे सी गुर्णानिक साथ देव गुर्पर दी पर जदों ते सदार हर्मन जी सिंग जी कमेटी आई इनने कैस कम नू बंद करना चाईदा गुरु सब्दा है सारे नू दातां बंद रहे है ते कारविच जदा सी जन्दे सी जड़ा कोई ग्यारा जार दंदा सी उन्नों सी कहन दे सी की कर दो जड़ा लख दंदा सी उन्नों कहन दे दो लख कर दो कहन दे है नही एक खेड प्यार दी है खुसी दी है ते इस करके कोई जो तो प्यार दिखांदा है के मेरे घर जरूर रहो ते कमेटी जान दी है नहीं ते बाहर काउंटर लगया है पाईसाव उत्थे बैठे ने जो तुल तिल भुल सिवा करनी है उजरूर करो काल खाए गुर्देव जी कहनदे ये वाही गुरू दू मिलन दा रास्ता है पुन दान जो भीज़ दे सब दर्मराए के जाही ए दर्मराए दी कितावाच ले खेर जान दा सो सबतों पहला गुरू गर्दे बजीर पाईसाव भाई जस्वाल सिंग जी जिनने दे बेटे बलो ग्यारा हजार रुप रुपे आया है ते समू संगता दे चरनाच बेंती है जिननने इत्थ माया देनी है इत्थ दे सकदे हो बाई पाईसा बैठेन है जरूर जरूर अपनी हाजरी लो आओ गुरू माराई दी खुशियानू परात करो हुन साड़े दे विच पंथ दे महान बिद्वान ग्यानी हरवन सिंग कभी राम नाम मुकोथरी पारक आगे खोल कोई आय में लेगो गहा की लेगो में आगे मोल इना कोल और राम नाम कोथरी विच वह गुरू नाम दे हीरे हन आप जी बिपारी हो एहुन बंड़न गे ते तुसी दिल खोल के लेना उल्ला चुकादी खिमा पाईसा बाई हरवन सिंगनो बेंती है माराई दा मुक बास सुनाँ दी कर पालता करन वह गुरू जी का खाल सा वह गुरू जी की फ़त है साथ नाम श्री वह गुरू जीओ सत गुरू नानक प्रगटेया मिटी तुंद जग चानन हुआ जयांकार सूरज निकलेया तारी छपे अंधीर पलूआ सज्जन सचा पातशा सिर शाहां देशा जिस पास बहठेयां सोही है सबना दावेशा जिस पास बहठेयां सोही है सबना दावेशा जैसरी महला पंजवा कहरती जाएक उवंकार सत गुरू परसाद कोई जान ने कवन इहां जगमीत जिस होए किर्पाल सोई बिदबू जैता की निर्मल रीत जान ने कवन इहां जगमीत जिस होए किर्पाल सोई बिदबू जैता की निर्मल रीत रहाओ मात पिता बनता सुत बंदप इस्ट मीत अर्पाई पूरब जनम के मिले संजोगी अंतहको नसहाई मुकत माल कनक लाल ही रा मन रंजन की माया हाँ हाँ करत बिहानी अवदै ता मेह संतूक ना पाया हस्त रात अस्व पवन तेज तनी भूमन चत्रंगा संग न चालेओ इन मैं कछुए उर्स दायू नांगा हर के संत प्रे प्रीतम प्रभ के तां के हर हर गाई ए नान के इहां सुख आगे मुख उजल संग संतन के पाई ए हर के संत प्रे प्रीतम प्रभ के तां के हर हर गाई ए नान के इहां सुख आगे मुख उजल संग संतन के पाई ए वाह गुरू जी का खालसा वाह गुरू जी की फते वाह गुरू वाह गुरू वाह गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरूजी का खाल साथ वाहे गुरूजी की फते सुनें अरदाश सामी मेरे सरव कला बनाय परगट भाई सगले जुग अंतर वाहे गुरू गुरू वाहे गुरूजी का खाल साथ वाहे गुरूजी की फते गुरू रूप गुरू प्यारे साथ संगत्यों इलाही हुकम नमा जिस्ते प्रथम बोल ही जगतनों बहुत कुछ दे रहने कोई जाने कवन एहां जगमीत ते सारे ही नहीं जान दे बहुत विरले थोड़े जान दे की के सड़ा असली मित्तर काउन है ते जिना नू समझ आ गई जिस होई किरपावल सोई बिद बूजे तांके निरमल रीद ओदी चावल ओदी मर्यादा वक्री होगी हकीकत है जो पाई साथ जी ने इस पावन अस्तान दे बहुत विद्वान मैनेजर सहब देविंदर सिंग जी क्योंकि बहुत ऐसे यह पंक्तियां जो अब जी खोज के लिएंदे हों यह देवास्ती भी बहुत कुछ मशक्कत चाहिए दियों दी यह पंक्ति कि थे केड़ी थां है फिर ओसंगतान दी सामने पेश करनी और एक पंक्ति ही सब कुछ दे जान दी यह पुर्खा तेरा जो जीवन बीत गया बीत गया तुम वो दी फिकर न कर ते होन में की करां केंदने आगे की सुदले जीड़ा बाकी धर समा बच गया ओ इबादत विच भगती विच सत संगत दे विच बतीत कर एक एक पंक्ति भी कई दफ़ा जीवन द सावर समझा जान दी है एक को पंक्ति गुरु नानुग सहिब दे गुरु प्रभ लई जो अप जीनों अर्ज कीती एक दफ़ा गुरु नानुग सहिब जी कंदेने संगतानों कि जदु धार्मिक कारज होवे जान धार्मिक अस्तान ते पंचना आप जीने गुरु करदे विच कोज भैट रखी है गुरु के लंगर दे विच कोज रसद पहुंचाई है यकीनन मनना के घर दे विच ना करदे धान दी तो उटावेगी ना करदे रसद दी तो उटावेगी केंदे ना दान दी तोट कदे ना रसद दी तोट यह हर एक दा फर्ज है के गुरु करदे विच गुरु परब दे इस कारज नू बहुत सोने टंग दे नाल करनों आसते धन चाहिदा है माया चाहिदी और माया फिर अब जीदे ही सफली होगे तो इस करके बहुत ही उट्शावते खुशी होनी चाहिदी मैंनों एक कलोर चेते आगई के किसे समाँ दे विच असीवी जान दे से प्रबंदक सजना दे नाल मिलके घराँ दे विच भई गुरु परब है ते किन दे से के गुरु नानक साहिब दाही सब कच देता हुया है ते तुसी बस हुकम करना है मेरे लिए की सेवा है यह हुकम करना है मेरी भाग बहुत चंगे ओनगे मेरी खुश नसीबी होवेगी जे तुसी खुद कैद होगे ए सेवा है तेरे लिए ऐसे भी प्यारवाले करना लगे यह नहीं देखना यह सेवा कितनी वड़ी है जा कितनी है यह नहीं देखना बस मेरी जोली विच सेवा पादो ते मैं एक दिन पुछ लिया जे किदर वड़ी सेवा पादे ये जोली विच फिर करने लगे मैं बहुत ही तनवाद करांगा कि तुसी मैंने वड़ा समझिया है ताहीं वड़ी सेवा पाईए तसी मैंने बड़ा समझिया है ताइं तमड़ी सेवा पाई खैर गुरु नानुक साइब रहमता करन अजदा जो पावन लड़ी वार शब्द है गुरु रामदास पाथशादा अपजी कंदी ने आउद पुरक अपरम पर आपे ओ प्रभु जो सारियां दा आद है मुड है पर ओदा कोई आद नहीं ओदा कोई मुड नहीं जिस्ता कोई उरला ते परला बना लब नहीं सग्दे ते ओदा कम की है कारज की है ओ करता पुरुख है पर उस कृत विच कितना कुझ हो रहे है कहने लगे आपे थापे थाप ओ थापे बनानदा है मिटानदा है बनानदा है फिर मिटानदा है इस रोह जमें ते जो कुछ बनिया है उसनों बना के फिर मिटा देना होना बणा ता लेया फिर मिटाण दी की लोड है जी मिटाणा ही सी ता फिर बणाण दी की लोड सी जरूर मनुक सोचदा होगेगा और फिर इस बणा के मिटाण विच की रब नो दुख नहीं होंदा मनुक नो जनम देंदा है फिर मार देंदा है पिछी परिवार रोंदा है रिलाब करदा है कि रब नो दुख नहीं होंदा तो आलमा तो कहना है कि अक्सर अशी कह देने या यह लीला है गिर्शन दीला राम लीला और धनुगुरु अरजन देव साहिब कह देने यह कुद्रत भी लीला है जांकी लीला की मित नहीं लीला इतनी उची है इतनी उची है कि उदा अंदाज़ा ही नहीं है मित तमरा अंदाज़ा तो आप जी ने यह भी कह देता कि सगल देव हारे अबगा मैं ज़रा देखां ए लीला है कि करन लगे ठक गए हार गए हार गए पर समझ नहीं आई अखीर विच ए देखिया कि सब मैं वरते एको सोई सारियों दे विच बैठा हुए उच नीज तिसक अस्थान कल जड़ा सुखमनी सहब दी मैं कि देखादा कर रहा सी ते इस पंगती ने ऐसी चोट मारी है कि जितने भी अस्थान ने उच नीज तिसक अस्थान कि एक पापी विच भी बैठा है एक पुनी विच भी बैठा है एक चोर विच भी बैठा है एक संते भी बैठा है फिर बैठन दा तरीका देखना कि चोर विच बैठके भी रब चोर नहीं है कितनी बड़ी खेड़े लुटेरे विचे बैठके भी रब लुटेरा नहीं है शिराबी दे विचे भी बैठके रब शिराबी नहीं है बैठा खोदी है अजीब कहते है उस ते इस खेड़नों समझना गुरुमुख छोबा पावनिया गुरुदी गल सुनके फिर मनुख न शौबा मिल दी है गुरुदी गल सुनके होण इत्हे में एक जिकर करा सुकदेव ने कह दिता जो कि ब्यास्दा पुत्तर सी ते पिता नों कहनदा है मैं सिमरंता करदां पर स्वाद नहीं आंदा अनद नहीं आंदा मैं की करा पिता कहनदा है कि सिमरं देविच स्वाद दे लई गुरु चाईदा है क्योंकि उग्दी जुगती गुरु सिखानदा है और धन गुरु ग्रेंच साहब देविच बाई कहईदा एक जुगती दा इजहारी भी केता है कि धन में द्यान ध्यान में जानी है गुरु मुख अखत कहानी जि उस रबनों समझना है ते फिर धन में द्यान जदो अपजीदी रसना चो वाही गुरु वाही गुरु वाही गुरु निकल दा है ते इस धन दे विच द्यान भी ओना चाहिए रहे हैं, रसना बोल दी रवे वाहि ग्रु कन सुन दे रहे हैं वाहि ग्रु क्योंकि ध्यान फिर उथेट क्या रहेगा, धोन मैं ध्यान, ध्यान मैं जानी है, ती मुल गल है ध्यान, तो ध्यान गुरु सिकांद है, समाधी गुरु सिकांद है, सिमरंदी जोगती गुरु सिक महाराज केड़ा गुरु धारन करा तो ब्यास केंदा है तो जनक देखोल जा ओ तैनों जुगति सखाएगा होन देखना ब्यास देखोल कितने ही रिशी अंदे ने नाम दी दात लेण लई और कितने ही सादुआ फकीरां दा गुरु ऐ ब्यास और अपने पुतर नों जनक देखोल वेग देखोल कारण की है कारण ए है कि कई दफ़ा ऐसा उन्दा है कि घर विच भामे पुतर होवे भामे पिता होवे जे इलाही जोत ओदे कोड है ता फिर परिवार दे लेने पांदे मित्तर लेनी पांदे शरीक लेनी पांदे और एक मैं होर अर्द कराँ जे डॉक्टर दा पुत्तर बिमार होए ओदा इलाज खोद नहीं करदा तु दूजे देखोड़ जा तेरा आउपरेशन मैं नहीं कर सकता दूजे देखोड़ जा सुकदेव कहनदा है माराज मैं सोने आए जनकता सोने दे सिग्यासंते बैठदा है और सोने दे ही पांडिया में विचे भोजन छकदा है ते ओ मैंनो फिर नाम की देगा मैंनो जुगती की सिखाएगा मैंनो ता समझ नहीं आ दिया पर पिता दा हुकम है जाना पैंदा है मैं जाना विचेकार नदी पैंदी सी इशनान कीता क्योंकि तनदी पवितरता भी चाहिदी सी ज़ों आमरत छकदेया ते सानुवी हिदायत दिती जान दी है कि केसी इशनान करके आणा सुकदेव ने इशनान कीता पांच गए जनक देदवार थे संत्री ने सिजदा कीता क्योंकि पता है व्यासदा पुतर है सुकदेव कंदा है संत्री नो जनक माराज के थे ने अंदर बैठे ने रसोई देविच सुकदेव ने अपनी लंगोटी बार रखी है तुम भी बार रखी है ते लकडी दा टुकड़ा भी हत्विज सी ओ भी बार रखी है चले गए अंदर देखिया हैरान होगे चती पिरकार दा भोजन जनक दे सामने पे आए वाकी सोने दे बांडे और सोने दा इसंग्यासन सुकड़ेव सोचदा है असी रुखी रोटी खाके भी वासना तो नहीं बचपांदे इच्छती पिरकार दा भोजन खाके वासना तो किस तरह बचदा होगी किस तरह पिता ने गलत थांते पही देता है पर जनक की कहनदा है आओ रिशी पुत्तर जी पिता हो कुछ रबदी चर्चा करिये होन सुकड़ेव कहनदा है जनक नू महराज रबदी चर्चा ओवी तवडे नाल मायाधारी ते रबदी चर्चा तां उत्थे ओंदी है जित्थे दुजावी जिगासु होवे पर तुसी ता पूरे मायाधारी रबदी चर्चा किस तरह होएगी जनक कहनदा है जि मैं मायाधारी है तो मैंनो रबदी गल तो ही सुना दे किते मैंनो ही समझ आ जावे कुछ मेरा ही जीवन बदल जावे और देखना इतनी महान अवस्ता दे मालक अन जनक फिर भी कितनी ने मरता है कितनी ने मरता है कि तो ही कुछ सुना दे किते मेरा जीवन बदल जावे मैं की सुना माँ कहने ने कोई भी गल जहन विच नहीं आ रही मैं कितों शुरू करना रबदी गल इतनी देर विच पैरेदार पजदा हुजानदा है कहनदा है जनक माराज साड़े मैला नो अग लग गई है ते जनक की कहनदा है पैरेदार नो जंगा पाई और अग लगी है लगी रहन दे और एक रिशी सामने बैठा है कुछ रबदी गलन कर लगी ए मौका वार वार नहीं आंदा अग दा अपड़ा कम है जनक को कम करना है करना है उसने सुकदेव देखदा है सोचदा है एक ही है मैनो मिलन वास्ते मेरे नाल चर्चा करन वास्ते अग दी भी परवा नहीं है महल सड़ गया ओही पैरेदार फिर भज़दा हुया महाराज अगता वद गई है और इतने वद गई है कि जित्थे मेरी जूटी लगी है द्वारते उत्थे तक पहुंच गई है उत्थे तक जनक कहनदा है मैं अगदा स्वागत करां जा ऐसे महान रिशीदे पुतर दा स्वागत करां पर मैं इसे रिशीदे पतर दा स्वागद करना है मैं अगदी पुरवानी करनी है बहां में ओ द्वारते क्यों ना पहुंच गई हो जदों द्वारती गल सुनी ता सुकदेव उठदा है पजदा है केंदा है मेरी लंगोटी द्वारते पई किते सड़ना जाए जदक हमशबया ते हत फटके गई राए सुकदेव जी हौन दस माए धारी तूं है में है। अौन तूं दस मेरा मायल सड़ गया मैंनो ओधी फिकर नहीं है हौन तेरी दोती कीमती है जा मेरा मेरा मैल कीमती है कहने लगे माराज इस हिसाब देना आड़ता मेरी दोती कीमती है वाकी मायाधारी मैं है जनक दे कोड सब किछ है फिर भी मायाधारी नहीं है सुकदेव दे कोड एक लंगोटी है फिर भी मायाधारी है लंगोटी दी फिकर है होन देखना सुकदेव कहनदा है जनक नू महाराज होन तक तक मैं आप जिनू दो दफ़ा राजन किया है ए राजन पर होन मैं तीजी दफ़ा आप जिनू किया है महाराज की मैंनू दिक्षा दे सकते हो मेरे गुरू बन सकते हो नाम दी खैर मैंनू पा सकते हो जनक कहनदा है हाँ जिदों काबल्यत होएगी उस तों पहला नहीं काबल्यत किस तरह होए कहनदेने फिर रोज तेनों कथा सुड़नी पाएगी ते सेवा करनी पाएगी धानगुरु ग्रण साहब देविच पावन बोलखन कि सुखदेव कथा सुणदा सी किते बैठके जिद्धे जनक दीर सोई सी उस ते पिछले पास है संगत लंगर छकदी सी पतलां ते ते ओ पतल सुटदे सी सुखदेव ते ते ओ जूठन उना ते मुख ते पैंदी सी रोज उना ते चरीर ते पर कदे एखेज पैदा नहीं होई कि मैं रिशी पतरां जा मैं ब्रह्मन पतरां ते ए जूठन मेरे शिर्ते पै रही है मेरे शिर्ते पै रही है पर मगनता दिनाल मैठा है ध्यान जोड़ के बैठा है जदो जूठन दा बहुत कठो गया हो थे ते जनक सिवादारनों केंदेने कि हुन ए जूठन इत्व हटाओ ते जूठन तबाउत कठी होगई हटा ते दो सिवादार जूठन हटांदेने ते जनक दी रसना चो जो बॉल निकल देने बस एक बॉल दे नाल ही गल बन जान दी एक कोई बॉल की बोल बोले ने कथा पहला सुन दे रहे ने अज जनक माराज केंदे ने सेवादारानों ए जूठन जरा चंगी तरां कठी करना अंदर बैठे होई मापुरिशनों के ते चोट ना लग जाए बस इतनी जी कले रसना जो किया अंदर बैठे होई मापुरिशनों के ते चोट ना लग जाए जनक दा कैना मापुरिश और सुख देव दा जीवन उसलिए ले करांती गटित हो गई बदल गया ए गुरू है और धानुगुरु ग्रेंसहब दे विच्वी जिकर आया कई दफा जनक राज था कई दफा तो आप जी कितने खुश किसमत हो रोज गुरू दी हजोरी बीच बैठ के कीतन सुन दे हो कथा सुन दे हो फिर वक्वक समदी सेवद आप जिनमों का मिल दा है कितने बड़ भागी है हाँ वारी जो वारी निरंकारी नाम धिया बनिया है ओ नाम निरंकार जिदा कोई अकार नहीं है ऐसे प्रभूदा रूप नहीं है रेख नहीं है तिस रूप ना रेखिया पर सुन दे गट गट देखिया जिदा रूप भी नहीं है जिदा रेख भी नहीं है पर गट गट विच देखिया किस तरह देखिया कि अंदेने गुरु मुख अलक लखा वड़ने है मेरे गुरु ने मैंने ओ रब दिखा देता ओ पर बो दिखा देता हुन गुरु ने की सड़े कीते हुई गुनामाते ध्यान नहीं देता पर सो भी मैं अर्ज कर रहे हैं सी मैं अर्ज करन तो पहला हूँ आप जी दा सारी आंदा में तनवाद भी करना है आप जी ने आशीश बक्षी ते पावन अस्तान दे मुख सिवादार हर्मन जी से जी दा बहुत तनवाद क्योंकि उस दिन सारा ही दिन आप जी यकीन मनना कट दों कट डेड़ सो दे करीब फौन में वादे रहे ते सवाल एक कोई पुछ दे सी सवाल की पुछ दे सी जाता उना ने पुछना कि जो सिख धरम दे महान कथा वाचब कि आप जी उना दे पुत्तर हो जब रहा हो पहला ही दे सो असी ता बहुत कंफ्यूज होई पह है ते दूजी गल पुछ दे सी ए ऐसी कला किस्तना गई के हूब हूख ख्यालात विचार अखां बंद करिये ता ऐसा लग दा होई बैठे ने साड़ी सामने ते उना ने जो कुछ किया एक प्रेमी ने के शुकर है प्रबूदा के दो हजार पंज़ दे विच गौची हुई आवाज सनु फिर मिल गई है ता मैं तनवाद करांगा हर्मन जी सिंग जीदा के घरां घरां दे विच ए आवाज पहुच रही है ते लोग खुश हो रहे हैं क्योंकि इनसाने तनु जी हूर कुछ नहीं दे सक दे ता काट तो काट एक गुरू दे बोलता हुना दी जोली विच पाई है निरंकारी बोल ले तो मैं अर्ज कर रही है सी कि गुरू ने सड़ गुना नहीं देखे करन लगे नहीं देखे क्यों नहीं देखे करने एक मानू देखना सारा ही जगत करना है मानू तेरा बच्चा गुनागार है गुनागार है तेरे बच्चे ने गुना कीता है तेरे बच्चे ने पाप कीता है मा फिर भी कहन दी है नहीं मेरा बच्चा गुनागार नहीं है कहन दीने इतने गुना होनो तो बाद भी मा कहन दी है नहीं मेरा बच्चा गुनागार नहीं है गुनागार नहीं है तो कहने देने फिर रब भी मावर गई होवेगा मावर गई होवेगा और हकीकत है जी रब दा अस्तूल रूप देखना होवे तो मा नो देख लेना और मा दा जी सुक्षम रूप देखना होवे तो फिर ईश्वर नो देख लेना और कई कहन देने कि सानू तो लगदा है कि परमात्मा सड़ी मावर गई होवेगा इतने गुना देखन तो बाद भी मा कहन दिये मेरा पुत्तर सब तो उत्म है सब तो उत्म मा कहन दिये और जदों जवानी विच पिता दसाया भी उठ जावे तब मां कई दफा की कहन दिये मैं अपने पतर दे सारे दी लवांगी मैं जीवन बिता लवांगी इतना वड़ा दान इतना वड़ा योगदान हाँ रब भी कहन दने वही देलूता ते किरपालूता रख़दा है तोँ देल किरपाल प्रबसोई तद बेन दो जा अवरन कोई तो ही है जे अपनी गल पहुचानी होए ता रह्बरी पुर्शानों भेजिया और कैन्देने अपना विकास करना होए ते फिर केंदेने फिर मानों भेजिया मा रब दे हिलाही बोल जगत दी जोली विच पैन रबरी पुरुशनों भेजिया रब ने अपना विस्तार कीता ते केंदेने मानों भेजिया क्यों? क्योंकि परमातमा एक क्रियेटर है दा क्रियेटर एद दा क्रियेशन ते मा भी उसे तरह दी गुरपरसाद करे नाम देवे नामे नाम समामनिया ज़दू गुरू रहमत करदा है नाम दी दात जोली विच पांदा है ते के ने नाम जप दियां जप दियां उस नामी दे विच एकमे को गए क्योंकि नाम किस दा है नामी दा और ए नाम किते ले जानदा है के ने नामी दे कोड ले जानदा है क्योंकि नाम तेरा निरंकार है नाम लईय नरक ना चाहिए तो कितनी बड़ी दौलत साड़े कोड है कितनी बड़ी दौलत बस इस दौलत नो अपने कोल साम के रखना है किसे ने सवाल की ता कि मेरे कुल तिन शबद ने जरा अपने विचार रखो इना तिना थे शबद केड़े सी कि कई दफ़ा किसे नू कह देने है मूरक गुर्बानी भी कह रही है मन मूरक अज हूना समझत सिख दे हारियो नीत नानक भावजल पार परे जो गावे प्रब कह दीत इं मूरक की है ते दूजा शबद होंदा है मूड़ वो मूड़ की है ते फिर जिड़ा तीजा शबद है उसने विच असी कह सक देया कि समझदार इतिनना शबदान दे बारे अपड़े को जो विचार दो तो मैं उसनों अर्द कीती कि एक मनुख है कीचड़ दे विच फस्या होया है कीचड़ दे विच फस्या होया है पर फिर भी उसनों कीचड़ दी समझ नहीं आ रही है ये मूरक है मनुख विकारान विच फस्या होया है फिर भी विकारान दी समझ नहीं आ रही है मूरक है विकारान दी विच ही खचत है कीचड़ विच ही खचत है कीचड़ ही ओदा जीवन है कीचड़ ही ओदी खुराक है कीचड़ ही ओदा सब किच है ए मुरक कीचड विच ही जमिया कीचड विच ही खतम हो गिया उसनों पता ही नहीं है और मूड किसनों गंडेने कीचड विच बैठा है पता भी है एक कीचड है खबर है क्रोध गलत है खबर है हंकार गलत है खबर है लोब गलत है समझन तो बाद भी कीचड विच ही वार वार डिगदा है यह मूड है जिसनों पता है एक कीचड है पाप नहीं करना, गुना नहीं करना पर फिर भी कीचड विची रहना ते तीजा मनुख जिड़ा है गा जानकार किसनों के ने जानकार ओ है जिड़ा कीचड विच बैठा है उसनों काबर है एक कीचड है ओ उठदा है, मैं बार निकला डिगदा है फिर उठदा है, फिर डिगदा है फिर उठदा है, फिर डिगदा है और फिर उठदा है, और पहुंच जनदा है मंदर दिद्वार तक और इते दानसबंद की कंदेने कि जे तेरी तो कोई गुना हो गया तू डिग पी आएं ते दोश है डिगना पर उस्तों भी वड़ा दोश होवेगा जे तू उठेंगा नहीं था उठ डिग पी आएं कोई गल नहीं है पर तू उठ हो उठन दी कलासिक और एक दफा नहीं दो दफा नहीं जे तू तिन दफा भी डिगिया है तो फिर उठ फिर उठ और एक दन ऐसा आवेगा तेनों मंदर दा द्वार लब जावेगा बस इतने जी घल है एथे आके तेनों समझ आवेगी हे प्रभू तू आपे सच्चा सिरजन हारा पाकरी तू सच्चा है और जिसने सच्च नों गालेया भगती भरे तेरे भंडारा ओद एक घर विच ता बंडारे भरे पहने भगती दे तेरी जोली विच भी भगती पादेगा मंगदे ने सादक मंगदे ने हे प्रभू राज न चाहूं मुकत न चाहूं मन प्रीत चरन कम लारे मेरी जोली विच प्रेम पादे प्रेम एक शायर कहनदा है कि फुल दे खोशबू निकल जावे, फूल फूल नहीं है, ते खोशबू भी बटक दिये फिर, गाल बिल्कुर ठीक है, अगां केंदेने, जे दीवे देविचों, जेड़ा दुआ हैं, ओ चिराग तो निकल गया, केंदेने, फिर ओ भी बटक देई है, जेकर किसे मनुख दे हिरदेविचों, एक तड़फन निकल गई, पिर ओदा भी जीवन बेकार है, तड़फन नहीं है, मिर्तक समाद है, केंदेने फिर उस दे मैफिल चो निकल के मुसीबत ही मुसीबत है दुख ही दुख ने तो दुख सुख करके नाम ना छोड़ो ने रंकार दी मैफिल नो नहीं चड़ना उदी मैफिल दे विच हर वे ले दृष्टी रखनी है निगार रखनी है तो मैं अर्ज करडिया सी उस्ते दरते भगती दे बंडार भरे पैने गुर्मुख नाम मिले मन भीजए मन भीजगिया मन कीये विचार पहला विचार कुछ होर सी जड़े तरफन देंदे सी दुनिया दी अज ओ विचार भीजगए ने गुरू दे शब्दा दे नाल ते फिर केंदे सहज समाध लगावनिया सहज दीरच और ऐसी समाधी युड़ गई है जिसनों असी केंदे यां दीरच दीरच और दीरच विच जो जीवन बतीत करदा पे आए समझ लेना वो समपोरनता वल जारिया है वो सचवल जारिया है और जदों वो सच वल जा रही है पूरंता वल जा रही है तो जिस तिन वो रूखे जमीतों उदा सफर खतम होवेगा तो उदों भी पूरा होके जावेगा पूरंता वल ही जा रही है पूरंता वल तो इतनी कोशिश करनी है कि जीन्दे जी पूरंता वल जाना है जीन देजी सच वल जाना है फिर एथों शरीर छड़िया उत्थे सच खंट मिल गए क्योंकि सच तां पहला ही नसीब सी पूरंता तां पहला ही नसीब सी हुन बस एक शरीर सी प्रकावट कल खतम हो गई एथे में एक अर्ज करा सरमगनू जदों कतल कीता अब जीनों जानकारी होएगी के जामा मस्जद दे कोल उना दास्तान बढ़िया हुया है पावडियां दे करीब ही उसनों कतल कीता से क्योंकि उख कलमा पढ़दा सी अधूरा जदों उख अधूरा कलमा पढ़दा सी पहला तां उदे बोल होंदे सी ला इला अल्लह केंदे ने कोई नहीं है खुदा मैं देखिया ही नहीं मैं किस तरह कह दूँ है खुदा फिर साधना करदियां करदियां उसने फिर कह दिता ला इल्लह अल्लह हाँ है यकीन है खुदा खुदा तो सिवाए कोई भी नहीं है इसलामिक दुनिया केंदी है एप हुन भी अदूरा है हुन भी अदूरा है क्योंकि इस तो अगांदे जड़े बोलने महम्मद रसुल्लह ए क्यों नहीं बोलदा करने लगे ए नहीं बोलंगा क्योंकि इस पूरे कलमे दा भाव है के कोई नहीं है खुदा के सिवाव और उसके रसूल्ल महम्मद के तो सर्मद की कहन दा है कहन देने अल्ला के सिवाए होड़ कोई भी नहीं है फिर इसलामिक दर्भ ने एक फत्वा जारी कीता काफिर हो गया है इस तक कतल कर दो अब जी बहुत कमाँ दे शाहर भी सन सुफी फकीर भी सन शाहर भी सन जी कदे अब जी नो मौका मेले उदे अस्तान नो देखन दा जरूर देखना क्योंकि फकीरां दे अस्तान देखने उदे विच कोई गुना नहीं है उत्थे एक शेर लिखिया हुया है अर्बी डे विच जलाद सामने खड़ा सी उदे हत्विच खंजर सी चारो तरफ भीड लगी हुई है आज सरमद्द कतल होना है किसी ने कुछ कह दिता सरमद दे कन्ना विच आवाज भैगी सरमद्द और अखीर लासमा है कुछ ता बोल नहीं ता लोग केंगे के सरमद्द कतल हो ज़िए अखीर विच सरमद मायूस हो गया कुछ ता कह खुदा वास दे कुछ ता कह उसने की के अर्भी बोलने पर मैं आप जिनों पुझाबी देविच ही अर्च कर रहे हैं कहने ने हे खुदा सामने जलाद खड़ाए हात विच खंजले और कहने खुदा मैं अपनी तमाम उम्र देविच तेरे सारे रूप देखे सारे रूप देखे तेनों अमीरी विच भी देखे आ तेनों गरीबी रूप विच भी देखे आ तेनों चोरदे रूप विच भी देखे आ कोई चोरी करदा पिया है मैंनों ओदे विच भी तेरे जलवे दा जोर होया मैं तेरे हर रूप देखे एक रूप बच गया सी जलाद दा अज मैं ओभी देख लेगा अज ओभी देख लेगा होन जलाद नो केंजा तुम अपना कम का सा इस शेर अज भी उत्य लखिया हुए कि तुम जलाद मेरे वास्ते अज जलाद नहीं है अज मेरे वास्ते तो खुदा है जलाद दे रूप विच आया है केंद नहीं एक दफा तो सारे ठहर गए एक ही होगिया सरमत गल अधूरी कह रही है फिर पूरी कह रही है इस जलाद नहीं तो तेनों मिटा देशना है फिर एक खुदा दे रूप विच किस तरह है इसने तो नहीं मिटा देशना है सरमत कहनदा है चंगा फिर एक गल भी में पूरी करना आत्मा ते परमात्मा दे मिलन दे विच बस एक ही दीवार सी मेरे शरीर दी अज ओ दीवार भी खतम हो रही है और दीवार भी खतम हो रही है इस शरीर ही रुकावट सी आत्मा परमात्मा दे मिलन दे विच और अज फिर मैं ने रंकार दे कोल जा रही है ख़दा दे कोल जा रही है कहने ते ने जलाद भी रोपिया मजबूरी सी हो दी और अज़ेब ने फत्वाजारी की तसी कतल करना है पर ओभी रोपियाज तो मैं अर्द कर रहे हैं सहज समाद है जीन देजी समादी प्रापत हो गई जान तो बाद भी समादी है अन दिन गुन गावां प्रब तेरे हे प्रबू मैं दिन रात तेरे गीत गावां तुद सालाजी प्रीतम मेरे हे मेरे प्यारे प्रीतम मैं दिन रात दिन गावां क्यों? क्योंकि तुद बिन अवर्न कोई जाचाहां गुर परसादी तूपा बनिया मैं किस अगे पुकार करां? जा जाँ, मैं किस अग याचना करा क्योंकि तू ही तन दाता है तू ही दाता है मैं तेनु छड़ के और किस पास तो मंगा कहने देने चंगा, फिर मंग ले की मंग ले कहने देने हे प्रभू तू अगम है अगम कहने जित्थे तक गमन ना ओवे पाँचनावे इंद्रियांदी उन्हों कहने अगम अगोचर जो इंद्रियांदी पकड़ दे विचनावे मित नहीं पाई तेरा अंदाजा नहीं पासके पर अपनी किर्पा करें तू लहे मिलाई तू अपनी किर्पा कर मैंनो मिला, मैंनो जोड़ केंदेने फिर जुडन दा एक कोई तरीका है और कोई तरीका नहीं है और कोई जुगती नहीं है एक कोई जुगती है कि पूरे गुर के शबद ध्याई है शबद सेव सुख पावणिया यह पूरा गुरु है जिते आप जी बैठे हो शबद गुर पूरा जदो ए रसना गाउंदी है किसनो गुण मंती रसना गुण मंती गुण गावे नाम सलाहे सचे भावे भागे सचनो भागे रबनो रब दे गीत गागा के रब दे गुण गागा के ए सुगात सडी जोली विच पैगई फिर गुर्मुक सदा रहें रंग राती मिल सचे शोबा पावने जदो सच नसीब हो गया तो फिर चोवी गंटे ता की पैई साब जिने जवें आप जिनों दस्या सी कि ए इलाही प्याला जिदो नसीब होया इलाही प्याला नसीब होया के देने फिर सारी जिन्दगी दा अनद बन जाता है सारी जिन्दगी था एक आलम दा घर्णा है के कई दफ़ा की ओनद आए मैं खाना भी कोल होगे ते प्याला भी होगे ते सागर भी होगे ते होन जिनों सब के चपिया है ते फिर काटगी है के बद किसमती है के कोई पीने वाला नहीं मिला सब किसी एथे जेकर मैं अर्द करां हर रोज गुर्बानी दे इलाही की रतन अमर्त बरसदा है हर रोज गुरूदी विचावर इलाही अमर्त बरसदा है पर आप जी खुश किसमत हो कि जो इस्तिवपारी बन के बैठे हो कि हाँ एचीज इचाई दिये नहीं ता कबीर साहब ने एक थांत कह दिता से कह दिता से की किया शबद भामे छोटा जी आए पंग्ती छोटी जी है पर इस ता जी विस्तार करन लगी है ता एक घंटा भी जाएगा कठ तूं गठ की कहां देने कबीर साहब कहां देने कबीर हर सो हीरा पाई कै कबीरा गांठ ना खोल नहीं पटन नहीं पारुखू नहीं गाहक नहीं मौल और मैं की करा मैं हीरा जी करके से दे सामने रखा ते ओ केढ़ और पूमट नहीं रुपई है एक शुर्पई है फिर मैंनो इड़्ख हुआँ जर्दा है कोई कहन दा है ते कीमत है पज रुपई है और मैंनो इड़्ख हुआँ मैं की करा ओ अखीर विचे फिर बी में वक्षiden किसमदी मंंडीरे विचे बाह में कोई लोहा मंडी है, कोई कुईला मंडी है, कोई सोने दी दुकाना ने, बाह में चांदी दी दुकाना ने, मैं अपना हीरा लेकर बैठा हुए हाँ, और मैं की करा हूँ गागतां बहुत आंदे ने लकड़ी आंदे गागतां बहुत आंदे ने कोई ले दे गागतां बहुत आंदे ने लोहो दे गागतां बहुत आंदे ने सबजी दे पर मेरा कोई गागी ने आ रही पर जे किदरे कोई गाहक आवी गया ते केंदा एच चीज ता मेनू पसंद है पर मैं कीमत नहीं दे सकता मैं की करा कीमत की है कंचन स्याँ पाए नहीं तोल मन दे राम लिया है मौल इत्फे मन देना पेंदा है बाकि होड कोई कीमत नहीं है पर मनमुख करम करे हंकारी केंदेने मनमुख हंकार दे विच्छी सारी खेट खेट जो ए जनम सब बाजी हारी यह जो जीवन है केंदेने बाजी हार गया बाजी किस तरह हार गया इतने अनबोल स्वांस बक्षे सी रब ने ते किस तरह बरबाद कीते कोड़ी दे बदले छूट बोलके तोखा करके हेरा फेरी करके कहने इस तरह ये मेरा जीवन तबाव गया अंतर लोब महा गुबारा फिर फिर आवन जावनिया इतनी गल समझ लेना ये अंतर विच लोब है ये अंदकार है लोब अंदकार है अब जी दिनाड मैं एक छोटी जी गाथा सांजा कीती सी मैं फिर उसनों दोरा दवां वजीर नों कहन दा है बादिशा कि तेरी तलब होंदी है कदे कि मैं भी बादिशा बना हाँ माराज क्यों नहीं होंदी हर एक दी होंदी बस मौका मिलना चाहिए है पर मिल रही नहीं की करी करें देने चंगा अज मैं तेनों मौका देना हूँ मैं पर एक सवाल पुछांगा जी जबाब दे दिता एज राज संग्यासन तेरा और जी जबाब नहीं दिता ते फिर सजाए मौत एदो में करना तेरे सामने जाता तखत मिलेगा जब मौत मिलेगी जी सवाल ता जबाब नहीं दिता माराज एदोवें तरफ खत रही है उन की करा पर फिर भी दस सवाल मैं कोशिश करांगा पंज दिन दा समा है राजन केंदा है ओ केड़ा खू है जेदे विचे डिगन तो बाद मनुख निकल रही है ओ केड़ा खू है तलाश कर दा है थाँ थाँ तलाश कर दा है केड़ा खू है दुनिया में तो लती ता है ऐसा खू कोई है ही नहीं जितना भी डूंगा कोई खू होवे, खाई होवे, मनों के निकल सकता है, पर ओकेड़ा खू है, लब दियां, लब दियां, लब दियां, जह अपडी दे विच एक फकीर बैठा है, चांगा इस से नो पुछ लबा, जाके मत्था टेक दा है, ते ए वजीर कुछ सवाल पुछे उसादू पहला ही बोल पेया, कि किते तूं वजीर ता नहीं है, सवाल दा जबाब लेन वास्ते ता नहीं आया, वाराच एकी, आप जिन्नों क्यों पता लगा, किरने लगा कि मैं भी किसे जमाने में विच वजीर होया करदा सी है, राजे दा, मैंनों भी सवाल पुछिया स पर सवाल दा, जबाबता मैंनों मिल गया, पर मैं मुड के गया ही नहीं, राजे देखोल, मैं की करना है, जबाबता मैंनों मिल गया सी, पर मैं मुड के गया ही नहीं, पर जेकर तेरी तमन्ना होए, ता मैं तेनू देना जबाब, पर तेनू कम करना पहेगा, हां मारे दूस वो फकीर की करदा है इस सामने गांग खलोती है वो दा दुद करदा है ते दुद पहला आप पीनदा है और वो ही चूठा दुद कुटे नू पलानदा है और फिर वो कुटे दा चूठा दुद वो दे सामने रख़देंदा है करदा हूं तू पीले फिर मैं तरू जबाब देना वजीर करदा है जे तेरा ही जूटा हूंदा मैं पीलेंदा फिर कुटेदा जूटा फिर मैं वजीर नहीं हो सकता सादू करदा है ते फिर मरन वासते भी त्यार हो जा राजने ते नुमारन है सोच दा है अखीर विच अखां बंद करदा है वो प्याला चुकदा है ते पी लेंदा है पी लेंदा है वजीर कहनदा है सादून होन दस कहनद लगे बस एही खूँ है एह लोब ऐसा खूँ है एक दफा डिग पे आप बंदा निकल दा ही नहीं सारी जिन्दकी तरिशना खूँ है कहनदे ने वजीर कहनदा है करता तेरी समझ आगई होन मेनो राज नहीं चाईदा पर एक दफा जाना जरूर है राजे नू कर नमस दे राजे नू जाके कहनदा है राजन तेरे सवाल दा मैं जबाब दमांगा पर तेरा राज नहीं चाईदा है मैं नू ते जदू उस सवाल दा जबाब देंदा है ते बादिशा कहनदा है राजा कहनदा है वजीर नू वजीर किते ते नू मेरा पहले वड़ा वजीर ता नहीं मिल गया किते हाँ माराज होई विले है ते फिर तू राज नू कबूल क्यों नहीं करदा पिया करने लगे नहीं इस राज तो भी एक वड़ा राज है हुन में नू उस ती सू मिल गई है हुन में ओ राज लेना है इलाही राज तो अर्ध करडिया सी लोब दमिट द्याना गुरू दी हजोरी विच आके आपे करता देव डिया ही जिनकों आप लिखत धुर पाई ये अप जी संगत विच बैठे हो ये अप जी दी भाग बन दे पैने कर्म बन दे पैने तो ये भाग जिदों उत्तम शिकरते पहुंचनगे नानक नाम मिले ते जदों ये नाम जोली विच पैगिया भाव बंजन सारे डर खतम हो गए गुर शबदी सुख पावणिया फिर इलाही माउज फिर इलाही अनंद आप जी दी जोली विच पैगिया तो गुरु साहिब जी किर्पा करन ये प्यार आप जी नो सारे नो बक्षिश करन बाकी विचारा कल करांगे पल्ला चुकांदी खिमा करो किर्पा गुरु सिमरन देवित जड़ो जी एको अंकार सतनाम करता पुरुख निर्भाव निर्मैर अकाल मूरत अजुनी सेवं गुर्परसाओ एको अंकार सतनाम करता पुरुख निर्भाव निर्मैर अकाल मूरत अजुनी सेवं गुर्परसाओ एको अंकार सतनाम करता पुरुख निर्मैर अकाल मूरत अजुनी सेवं गुर्परसाओ एको अंकार सतनाम करता पुरुख निर्मैर अकाल मूरत अजुनी सेवं गुर्परसाओ एको अंकार सतनाम करता पुरुख निर्मैर अकाल मूरत अजुनी सेवं गुर्परसाओ आए गुर। आए गुर। आए गुरुँ लाज ग्रूम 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 आप्रू आप्रू वाहि गुरू जी का खाल साब वाहि गुरू जी की फत्थ